नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं Astro OPD. प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। एक बार फिर से हाजिर हैं आपके सामने। अ, बहुत बार ऐसा हो जाता है कि बहुत सारी बातें जो हैं वो अधूरी रह जाती हैं, तो हम कोशिश करते हैं उसको अगले एपिसोड में कैरी फॉरवर्ड करने की, लेकिन आधा सच जो है ना वो बहुत ख़तरनाक होता है। आपको किसी ने बता दिया कि आप ना ऐसे कर लीजिए तो आपका जो प्रोफेशन है, प्रोफेशनल लाइफ है, करियर लाइफ है, वो एकदम जूम कर जाएगी, वो एकदम से मतलब ठा हो जाएगी, सब एकदम मज़े में हो जाएगा, सही हो जाएगा। सुनील जी अक्सर कहते हैं कि, सुनील जी भी कहते हैं, पहले जो सयाने लोग थे वो भी कहते हैं, हमने भी बचपन में सुना है कि there is no shortcut to success, लेकिन कुछ स्मार्ट वर्क ज़रूर है। अगर स्मार्ट वर्क होता है तो कुछ स्मार्ट ग्रह भी ज़रूर होते होंगे। कभी सोच के देखिएगा, जो ज्योतिष को लोग पहचानते हैं वो ये भी जानते होंगे कि हर ग्रह की चाल जो है वो उसके हिसाब से होती है। कोई थोड़ा सा शरारती भी होता होगा, कोई, अ, थोड़ा बिल्कुल भावुक भी होता होगा। तो आज जो है हमने अच्छी तरह से, मतलब गलत तरीके से नहीं, असूलों से, एथिकल तरीके से कुछ एक शॉर्टकट्स जो हैं वो सुनील जी से पूछ लेने हैं। अब होते तो होंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं है, होते होंगे। और आज बहुत कमाल का एपिसोड होने वाला है, मतलब सुपर इंटरेस्टिंग एपिसोड। नीचे नंबर्स लिखे हुए हैं और जो नंबर्स लिखे हुए हैं वो आपके लिए लिखे हुए हैं। कभी भी आप आइए सुनील जी के पास मिलने, लेकिन इन पे कॉल करके अपॉइंटमेंट लेके, ये टेलीफोनिक कंसल्टेशन जो है वो उसके लिए भी गुड लक रिपोर्ट उसके बारे में बात होगी, टिप ऑफ द डे उसके बारे में बात होगी, लेकिन पहले स्वागत होगा, उसके बाद स्वागत में ही सवाल। बहुत बहुत स्वागत है सुनील जी।
नमस्कार पुनीत जी। नमस्कार जी।
अ, सुनील जी, अ, आप अक्सर कहते हैं कि शॉर्टकट नहीं होता, कुछ तो होता होगा।
जी।
<laughs> आज आप ये बताइए कि मुझे मेरे करियर में हाइक चाहिए, मैं जहाँ हूँ बहुत सालों से वहीं हूँ, मेहनत भी पूरी करती हूँ, अ, और, अ, लेकिन वो नहीं मिला जो मिलना चाहिए था।
जी। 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 जी।
ये हम में से बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है। तो कुछ ऐसा बताइए कि क्विकली इसका समाधान निकल आए, जो चीज़ मैं डिजर्व करती हूँ मेरे करियर में वो मुझे मिल जाए।
अ, पुनीत जी, ये आज एपिसोड आपने वाकई इंटरेस्टिंग बना दिया है और जो आपने पूछा है वो बहुत बड़े, अ, भेद खोलेंगे आज, क्योंकि ये Snapshot एक, अ, इंस्टेंट रिजल्ट देने वाला एक एपिसोड है।
हम्म।
जो लोग करियर के साथ जूझ रहे हैं और जो लोग, क्योंकि पुनीत जी जब पूछ रहे थे तो मैं वर्क कर रहा था इसके ऊपर साथ साथ कि क्योंकि ये जो पूछने जा रहे हैं उसका जो पुनीत जी कई बार पूछते हैं, हमारा कई बार मैक्सिमम टाइम हम, मुझे ये नहीं पता था कि उन्होंने क्या पूछना है, तो आज भी यही हुआ। तो ये बोल रहे थे, मैं साथ साथ इस पर वर्कआउट कर रहा था, क्योंकि जब बात फ़ायदा देने की आएगी तो फ़ायदा सबको होना चाहिए। आज का शो सभी के लिए है, सभी के लिए जो कैरियर पे जूझ रहे हैं, जो जिनके लाइफ में इस वक्त कैरियर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे वो किसी भी प्रोफेशन में है, किसी भी प्रोफेशन में कैरियर में बूम नहीं मिल रहा या उनको कोई प्रॉब्लम आ रही है कैरियर को लेके, तो वो सभी एपिसोड देखें, अपनी कुंडली के हिसाब से अपना इलाज कीजिए, अपनी कुंडली के हिसाब से अपना उपाय निकाल लीजिए। कैसे करना मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैंने आपके लिए वर्कआउट कर लिया है सभी के लिए कि सबको फ़ायदा कैसे पहुंचाना है। इसका रिजल्ट बड़ा अच्छा भी है, फास्ट भी है। तो जब आपको रिजल्ट आए तो ज़रूर कमेंट देके अपना जो है आप शेयर कीजिएगा अपने व्यूज़। बात चल रही है करियर की, थोड़ा टेक्निकल है, समझिएगा। अगर कुंडली नहीं है स्टॉप कीजिए, कुंडली लेके आइए, सामने कुंडली रखिए, समझिए चीज़ को, क्योंकि यहाँ मैं कई बार बात करता हूँ प्रैक्टिकल चीज़ों की, ज़्यादा बात करता हूँ कई बार मैं कि इसको समझिए। सो बात करता हूँ आपके कुंडली के प्रोफेशन की। छठवां घर कुंडली का नौकरी का हो गया, दसवां घर आपका प्रोफेशन करियर हो गया, सेवंथ हाउस आपका व्यापार हो गया। सो बात करता हूँ काम की, आज सिर्फ काम की। कौन सा प्लेनेट क्या रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे उसकी बात नहीं हो रही। कहाँ पे पड़ा हुआ है आपका दसवां लॉर्ड, वो मैं उसकी बात अभी नहीं कर रहा। कहाँ पड़ा हुआ आपका छठवां लॉर्ड, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। हाँ, आपके दसवें घर को मैं आज ज़रूर पिंच करूंगा, आपके दसवें घर को कुंडली के ज़रूर मैं आज शेयर करूंगा कि करना क्या है। थोड़ा टेक्निकली समझिए, फॉर्मूला है ये। ये स्पेशल जो Astrology सीख रहे हैं, जो कर रहे हैं, उनको बहुत हेल्प करेगा। कुंडली निकालिए, कुंडली में दसवें भाव में जाइए, दसवें भाव में देखिए कौन सी राशि पड़ी है। मेष लगन की बात करूं तो टेंथ नंबर जहां लिखा होता है वह आपका दसवां भाव है। वहां पे कौन सी राशि पड़ रही है आपकी कुंडली के हिसाब से, उस पे आइए। उसके लॉर्ड देखिए, जो भी लॉर्ड है, जैसे मेष की बात करूं दसवें लॉर्ड शनि बनते हैं, शनि किसके नक्षत्र में बैठे हुए हैं। मैं आपको एक और भेद की बात बताऊं, सीक्रेट की बात बताऊं कि हर नक्षत्र के पास एक एनिमल जो है वो रिप्रेजेंट करता है। हर नक्षत्र एक एनिमल रिप्रेजेंट करता है। करना क्या है आज, दो चीजें करनी है, रेगुलर करनी है, जो बताऊंगा वैसे ही कीजिएगा। दसवें लॉर्ड की पोजीशन देखिए कहां है, कहीं भी पड़े हो, नक्षत्र चेक कीजिए किस नक्षत्र में है, उस नक्षत्र के एनिमल से आज आपने अपने करियर के लिए हेल्प लेनी है। ऐसे निकाले जाते हैं उपाय, ऐसे निक, ऐसे ऐसे निकलती है प्रेडिक्शंस, ऐसे निकलते हैं फायदे कि फायदा कैसे होगा। सो uh, मैं सबसे पहले नक्षत्र की बात करूंगा। इसका एक तरीका है, वो तरीका समझ लीजिए। जैसे आपकी कुंडली में मैं शनि की बात जैसे कर रहा था, तो जिस प्लेनेट का जो आपका दसवां प्लेनेट बनता है उसके कलर का पेन यूज करना है, उसको फीड भी करना है उस जानवर को, और उस जो बताने जा रहा हूं उस कलर का पेन लेके आपने उसकी ड्राइंग बनानी है, एक स्केच बनाना है।
रिजल्ट ओरिएंटेड रेमेडी है। सपोज कीजिए कि आपने आपके जैसे शनि है या जुपिटर पढ़ रहे हैं, नाइन नंबर राशि पड़ रही है, तो रंग कौन सा येलो हो जाएगा। कलर मैं सबको बता देता हूँ, पुनीत जी आप भी कीजिएगा, आपको भी इसका फायदा मिलेगा। जो कैमरामैन हमारे वो भी कीजिएगा, आपको भी फायदा मिलेगा। जो देख रहे हैं वो तो करेंगे करेंगे। सो uh, मैं कलर सभी के बता देता हूँ। चंद्र के लिए व्हाइट कलर का आप स्केच ले लीजिएगा, दिखे ना दिखे स्केच डजेंट मैटर, लेकिन व्हाइट कलर का हमने लेना है, रिप्रेजेंट व्हाइट से करना है। आप व्हाइटनर ले लीजिए या व्हाइट कलर का कोई भी ऐसी चीज़ ले लीजिए जिसे लिखा जा सके। चंद्र के लिए व्हाइट रहेगा, मंगल के लिए रेड रहेगा, आपके बुध के लिए हरा रहेगा, आपके जो अपने गुरु हैं उनके लिए पीला रहेगा, शुक्र है उनके लिए वाइट रहेगा अगेन, और शनि है उनके लिए ब्लैक रहेगा। राहु के पास कोई जो है लॉर्डशिप नहीं होती, केतु के पास लॉर्डशिप नहीं होती, वो किसी घर के मालिक नहीं होते, वो कहीं ना कहीं जहाँ पड़े होते हैं वो उसके घर के रिजल्ट देते हैं। सो राशियों की बात हो रही है क्योंकि इनके पास कोई राशि नहीं है, तो राहु केतु यहाँ पे कंसिडर नहीं करेंगे हम। तो बात कहाँ से शुरू करेंगे? हम बात करेंगे सबसे पहले वाली नक्षत्र से। आपके लिए जो वर्कआउट किया है मैं आपको बताऊंगा आपने बनाना क्या है। आपने उस एनिमल का स्केच बनाना है जिसको आपका नक्षत्र रिप्रेजेंट कर रहा है। दसवें लॉर्ड जहां जिस नक्षत्र में बैठे हुए हैं उसका उस कलर से, उस जो जो प्लेनेट है उस कलर से एनिमल हमने ड्रॉ करना है। सबसे पहले अश्विनी की बात करूंगा तो घोड़े का स्केच आपने बनाना है। करना क्या है बाद में बताऊंगा, इसका करना क्या है। अश्विनी की बात करूं तो घोड़े का स्केच आपने बनाना है। भरनी की बात करूं तो एलिफेंट का स्केच रहेगा। कृतिका की बात करूं तो बकरी का स्केच रहेगा। दोबारा कहूंगा कि कलर वही लीजिएगा जो प्लेनेट रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट बात करूंगा रोहिणी, आपका सांप का स्केच आपने बनाना है। कैसा भी स्केच बने, ब्यूटिफिकेशन की तरफ मत जाइएगा। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा तो आप स्टेंसिल निकाल लीजिए, स्टेंसिल से बना लीजिए ये, लेकिन ड्रॉ करना है, इसका प्रिंट आउट नहीं निकालना, ये भी बात का ध्यान रखिएगा, प्रिंट आउट नहीं निकालना, ड्रॉ करना है इसको अपने हाथ के साथ। और जो मैं आपको बता रहा हूं इन्हीं जानवरों को फीड भी करना है साथ साथ, रिजल्ट आपके सामने होगा। मृगशिरा की बात करूं तो स्नेक का, का आपने स्केच तैयार करना है। आद्रा की बात करूं तो डॉग का आपने स्केच तैयार करना है, फीमेल डॉग रिप्रेजेंट करना है कि जैसे एक फीमेल डॉग होता है वैसे का स्केच, एक भाव होता है, वो भाव आपने हमने देना है। पुनर्वसु की बात करूं तो कैट का स्केच बनाएंगे। पुष्य की बात करूं तो आप फिर गोट का बनाएंगे, गोट यानी कि बकरी का बनाएंगे। और अश्लेषा की बात करूं तो मेल कैट, भाव अगेन भाव आएगा इसमें। और मघा की बात करूं तो रैट, चूहे का आप स्केच तैयार करेंगे। उत्तर फाल्गुन की बात करूं तो काउ या बुल का आप स्केच तैयार कर लीजिएगा। इनको फीड भी करना है साथ साथ, इन्हीं जानवरों को फीड भी करना है। अब बात करेंगे कि माउस को फीड कैसे कर सकते हैं, आप कर सकते हैं, आपको ज़्यादा अच्छे से पता है कि कैसे किया जा सकता है। माउस माउस को फीड कीजिए और ख़ास करके ऐसे नक्षत्र वाले चूहे को कभी मारने की गलती ना करें।
घर में कोई ऐसा काम ना करें, भगाने के लिए जो मर्जी यूज़ करें, लेकिन कोई ऐसा काम ना करें जिससे आपका आपका ये प्रोफेशन खतरे में पड़ जाए। ये आप, मेरे हिसाब से आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी, शायद आप समझ भी रहे होंगे कि ऐसे नक्षत्र जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, जिनके ये ये जो एनिमल्स रिप्रेजेंट हैं, इनको नुकसान कभी मत पहुंचाइएगा। ये आपके सीधा सीधा प्रोफेशन के ऊपर नुकसान डालेंगे, सीधा सीधा प्रोफेशन को हिट करेंगे, नुकसान उसमें आपको देखना पड़ सकता है। उत्तर फाल्गुन की बात कर रहा था, आप काऊ का बनाइएगा। स्वाति और हस्ता के लिए आपने बफेलो का स्केच बनाना है। चित्रा की बात करूं तो शेर का, टाइगर का, टाइगर का आपने स्केच तैयार करना है। और आपकी विशाखा की बात करूं तो भी टाइगर का बनाएंगे। अनुराधा की बात करूं आप हिरन होता है उसका आप स्केच तैयार करेंगे। ज्येष्ठा की बात करूं आपने हिरन का ही आपने स्केच तैयार करना है। मूल की बात करूं डॉग का स्केच आपने तैयार करना है। इसके बाद पूर्व आषाढ़ा की बात करूं तो मंकी का आप स्केच तैयार कर सकते हैं, चिंपैंजी का भी बना सकते हैं आप। उत्तर आषाढ़ा की बात करूं तो भी मंकी का ही बना लीजिएगा। श्रवण नक्षत्र के लिए मंकी आएगा। धनिष्ठा के लिए लॉयनस जो होती है शेरनी, भाव, अगेन भाव, शेरनी का स्केच आप तैयार करेंगे। और फिर बोलूंगा कि स्केच उस कलर से जो प्लेनेट रिप्रेजेंट कर रहा है, इस नक्षत्र में बैठा हुआ है। धनिष्ठा की बात करूं लॉयनस का आ जाएगा। शतभिषा की बात करूं हॉर्स का आपने बनाना है। पूर्व भाद्रपद की बात करूं तो मेल लॉयन जो होता है उसका आपने स्केच तैयार करना है। और आपका उत्तर भाद्रपद होगा काऊ का स्केच बनाएंगे आप, और रेवती का होगा तो एलिफेंट का बनाएंगे। इन नक्षत्रों की स्केच तैयार कीजिए। स्केच व्हाइट पेपर के ऊपर बनाना है, पेन वही जो कलर रिप्रेजेंट कर रहा है उससे बनाना है। बना के अपने रूम में किसी हाइट वाली जगह पे रख लीजिए। अब इसमें दिनों में डिसाइड, दिनों में आप कंफ्यूज मत होइएगा, मैं उसकी भी आपको क्लैरिटी कर दूं कि दिन कौन सा यूज़ करना है। दिन वही यूज़ करना है जो आपके टेंथ लॉर्ड है। दस नंबर है शनि, चार नंबर है सोमवार यूज़ कीजिएगा। मैं आपको सीक्वेंस में बता देता हूँ। चंद्र हैं, अगर लॉर्ड बन रहे हैं तो आप ले लीजिए मंडे का, मंगल मंगलवार, जो बुध है बुधवार का, जो गुरु रहेंगे गुरुवार का, वीरवार का, थर्सडे का यानी कि, और उसके बाद शुक्र का होगा शुक्रवार का, और जो जिनके लॉर्ड बन रहे हैं ये शनि बन रहे हैं शनिवार का। राशियां दो आएंगी, मकर और कुंभ होगी, तो शनिवार का कर लीजिएगा। राहु के तो उसमें इस फॉर्मूला में जो है जोड़े नहीं जाते। इस हिसाब से इन दिनों के हिसाब से आप स्केच कीजिए।
जैसे आपने बोला कि आप दिन बता रहे हैं तो वक्त भी कोई खास रहेगा?
जी, वक्त भी मैं आपको बता देता हूँ। उसका वक्त जो रहेगा आपको मॉर्निंग में ही बनाना है सबका, चाहे वो शनि हो इसमें, क्योंकि शनि के उपाय ज़्यादातर रात को होते हैं, बट यहाँ पे इस केस में आपने दिन के टाइम इसको जो है सुबह मॉर्निंग के टाइम में इसको बनाना है। सिर्फ राहु काल चेक कर लीजिएगा, सिर्फ राहु काल चेक कर लीजिएगा। राहु काल में ये उपाय नहीं करना। ये आप नॉर्मल किसी भी आप टाइम कर सकते हैं सिवाय राहु काल को छोड़ के। ये रेमेडी कीजिएगा। ये रेमेडी करने से आपके करियर में एनहेंसमेंट आपको देखने को मिलेगी। ये हर इंसान कर सकता है जो करियर से जूझ रहा है। ये हर इंसान कर सकता है जिसको करियर आगे आपको इंप्रूव करना है। ये आपको करियर में इन्हेंस करेगा।
Opportunity नहीं आ रही, Opportunity आएगी। ये उम्मीद मत कीजिएगा कि करियर आपका भाग पड़ेगा, आपका करियर आपको बहुत ज़्यादा ऊंचाई दे देगा। उसके अंदर सर्टेन फॉर्मूलाज हैं। मैं कभी भी शॉर्टकट की बात नहीं करता, हालांकि आज बात शॉर्टकट फॉर्मूले की बात हो रही है, लेकिन ये Career Opportunity आपको दे देगा। लेकिन उस करियर को इंप्रूव कैसे करना है वो आपकी कुंडली के अंदर आपके सर्टन Planets आप डिसाइड करते हैं, उसमें कोई शॉर्टकट नहीं है। करियर में बूम कैसे आएगा, करियर में एनहेंसमेंट, एनहेंसमेंट कैसे आएगा, ये Career Opportunity लेके आएगा आपके लिए। Opportunity आपको मिल जाएगी, जो चीज़ अटकी हुई है वो आपको जल्दी मिल जाएगी। लेकिन करिएगा ऐसे ही जैसे मैंने आपको बताया है, एज इट इज। अगर उन्नीस का इक्कीस भी करेंगे तो रिजल्ट नहीं आएगा। तो जैसे बताया गया वैसे ही इसको कीजिएगा।
तो मुझे लगता है कि एक ड्राइंग बनाने से अगर करियर एनहांस हो जाए तो फिर इससे ज़्यादा, मैं डील नहीं कहूँगी, डील थोड़ा वैसा सा वर्ड हो जाएगा, लेकिन वे वैसी सी कोई चीज़ है कि उससे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो किसी और चीज़ से नहीं मिल सकता है।
मैं पुनीत जी यहाँ एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, जिन जानवरों का मैंने आप नाम लिया वो नक्षत्र को रिप्रेजेंट करते हैं।
जी। जी। हाँ, हाँ।
अगर इनको फीड करते रहिए, आपको आपने अपना वो निकाल लिया फॉर्मूला, आपको मैंने बता दिया, आपने निकाल लिया कि कौन सा जानवर आपके लिए सुटेबल है।
हम्म।
इनको अगर आप फीड करना शुरू कर देते हैं, आप खुद देखिएगा करियर में एनहेंसमेंट कैसे आपको मिलता है। इनको फीड जरूर किया, इनको नुकसान आपकी तरफ से नहीं पहुंचना चाहिए। इनको जाने जाने में नुकसान करेंगे, सीधा सीधा असर प्रोफेशन के ऊपर होगा, सीधा सीधा असर आपके कारोबार पे होगा, आपके काम पे होगा, आपकी नौकरी पे आएगा। हम कई बार जाने जाने में नुकसान कर देते हैं, ऐसे जानवरों का कर देते हैं। आपने कई बार देखा होगा चींटियां मारना, चूहे को मारना, घर के अंदर आ जाते हैं लोग, मार देते हैं। तो एक बड़ी नेचुरल सी टेंडेंसी होती है इंसान की कि हाँ ये घर में नुकसान कर रहा है, इसको निकाल दीजिए, मार दीजिए। लेकिन जाने अनजाने में उसका नुकसान हो रहा है जिसको ये नक्षत्र रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये एक सीक्रेट है, इनको फीड किया कीजिए। इनको फीड करेंगे, बेनिफिट आपको खुद देखने को मिलेंगे। लोग कहते हैं चमत्कार, चमत्कार ही समझ लीजिए इसको। ये रेमेडी ऐसी है जिसको चमत्कार ही समझा जा सकता है। उनको नुकसान करने से सीधा सीधा नुकसान आपके कारोबार पे है, सीधा सीधा नुकसान आपके काम पे है, आपकी नौकरी के ऊपर है। सो, इसको नुकसान ना देते हुए इनको फीड करने से आपको बेनिफिट जरूर मिलेगा। ये बहुत बड़ा सीक्रेट आज पुनीत जी ने उगलवा लिया मेरे से, लेकिन ऐसे बहुत सारे फॉर्मूलाज हैं जिससे इंसान को इंस्टेंट रिलीफ मिल जाता है।
तो इंस्टेंट रिलीफ की बात सुनील जी ने की है कि ऐसा करने से इंस्टेंट रिलीफ मिल जाता है। और एक चीज़ का ध्यान रखने के लिए बोला है कि इन ये जो एनिमल्स हैं इनको आपकी तरफ से फ़ायदा ही होना चाहिए, कोई नुकसान जो है वो नहीं होना चाहिए। सुनील जी, जो ऐसी remedies होती हैं ये अक्सर हमें किताबों में नहीं मिलती।
जी। जी।
कभी-कभी मैं भी एस्ट्रो की बुक्स लेके बैठ जाती हूँ, लेकिन बड़ी ही ज़्यादा बुकिश जो हैं वो बातें होती हैं।
जी।
आ, मतलब ये मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ अगर कोई देखेगा तो बोलेगा कि ये तो कुछ ऐसा इंस्टेंट सी चीज़ है जो बच्चों का खेल हुआ। लेकिन ये जो ऐसी रिसर्चेज होती हैं ये आती कहाँ से हैं? तजर्बे से तो आती हैं, लेकिन वैसे कहाँ से आती हैं?
पुनीत जी, बड़ा अंदर तक घुसना पड़ता है, ज्योतिष इतना आसान नहीं है, बहुत गहरा है, बहुत गहरा है।
जी।
ये जो मैं शब्द यूज़ कर रहा हूँ गहरा, ये एक्चुअल में गहरा है, क्योंकि ये जितना दिखता है उतना है नहीं। सालों से, करोड़ों सालों से इसके ऊपर रिसर्च चलती आ रही है।
हमारे पुराने लोग भी करते थे, उनसे पुराने भी करते थे। राजा महाराजाओं के टाइम पे पर्सनल ज्योतिषी लोगों के होते थे। बच्चा हुआ है, नामकरण उनके उनके थ्रू होगा, कुल दीपक निकलेगा या कुल का विनाश करेगा, ये वो बता देते थे ज्योतिषी। सो ये रिसर्च आज की नहीं है, पुरानी चलती आ रही है। हम, मैं भी जब किसी के पास बैठता हूँ तो मैं कोशिश करता हूँ उनसे वो चीज़ें पता कर लूँ जो मेरे सीनियर्स हैं, जो मेरे से भी ऊपर बैठे हुए हैं, जो जिनसे सीखा बहुत कुछ, जिनसे बहुत कुछ समझा, तो कोई ऐसा इंसान मिले तो मैं उनसे ले लेता हूँ कि सर ऐसे हुआ तो कैसे हुआ। डॉक्टर के पास बैठो, डॉक्टर से ज्ञान ले लेना चाहिए। वकील के पास बैठो, वकील का ज्ञान ले लेना चाहिए। नॉलेज बहुत ज़्यादा वो लिमिटेड नहीं है, असीमित है। इतनी असीमित है कि आपको, आप सोच भी नहीं सकते कि आप कितना नॉलेज कैटर कर सकते हैं। छोटे से दिमाग के अंदर कितनी नॉलेज आप इकट्ठी कर सकते हैं। सो, ये नॉलेज में पुनीत जी ने कहा कि ये कहाँ से आती है, ये ऐसे ही तजुर्बा है कि जिसके पास बैठे उनसे नॉलेज ली, उनको कुरेदा कि कैसे हुआ, कैसे हुआ सर, कैसे हुआ, ऐसे होता है, कैसे होता है।
आपने खुद इस, आप खुद ट्राई करते हैं ऐसा?
मैं खुद करता हूँ, मैं उपाय वो बताता हूँ जो मैं खुद ट्राई कर सकता हूँ। अगर मेरे को जरूरत है तो मैं करूंगा, अगर मेरे पेट में दर्द हो रहा है तो मैं दवाई खाऊंगा, अगर मेरे पेट में दर्द नहीं है तो मैं दवाई क्यों खाऊंगा।
हम्म। हम्म।
सो, ये रेमेडीज जो होती हैं ये ट्रस्टेड भी हैं, इसका नुकसान भी कोई नहीं है, क्योंकि ये वैदिक रेमेडीज जो होती हैं ये नुकसान नहीं करती किसी का। आयुर्वेदिक मेडिसिन आप खाते हैं, फ़ायदा हो ना हो नुकसान नहीं होगा। सो astrology में जो उपाय होते हैं, जो वैदिक रेमेडीज चलती आ रही हैं, जो वैदिक वेदों ने दी है जो उपाय, उसका नुकसान नहीं है, बैकफायर नहीं करते। वो खास वैदिक रेमेडीज ज़्यादातर बैकफायर नहीं करती। लाल किताब के उपाय बैकफायर कर जाते हैं, नुकसान हो जाता है, ज्योतिषियों के नुकसान हो जाते हैं। सो, लाल किताब के उपाय डिफरेंट हैं, वो तो वैसे भी कर्मों की किताब थी, आ, उसको लाल किताब को बिजनेस बना लिया गया, आ, लेकिन सही में बताया जाए उसके लाल किताब के उपाय अगर ढंग से किए जाएं तो बहुत फ़ायदा देते हैं, लेकिन अनजाने में करवा दिए जाएं तो बैकफायर कर जाते हैं, उस ज्योतिषी का नुकसान हो जाता है जो करवाता है। इंसान को फ़ायदा हो ना हो, लेकिन जो करवाता है उसको नुकसान होता है, क्योंकि कर्मास की किताब है। तो अगर आप वो किसी गलत पर्पज़ के लिए कर रहे हैं तो कर्मास बैकफायर करेंगे करेंगे, वो आपके ऊपर हिट करेगा करेगा।
जी।
सो, वैदिक के उपाय जो होते हैं सेफ हैं, सिक्योर हैं, बहुत ही रिजल्ट ओरिएंटेड भी हैं। लेट रिजल्ट आता है लेकिन रिजल्ट बड़ा स्टेबल होता है इसका। सो, ये बैकफायर कम करते हैं। ये तजुर्बा ऐसे ही इकट्ठा हुआ है मेरी। जब मैं बात कर रहा होता हूँ किसी इन्फॉर्मेशन, किसी टॉपिक पे हम बात कर रहे होते हैं, इन्फॉर्मेशन दे रहा होता हूँ, तो उसमें से थर्टी परसेंट जो है वो मेरी स्टडी होती है, सत्तर परसेंट मेरा तजुर्बा होता है, क्योंकि मैं रोज़ बहुत कुंडली देखता हूँ, काफ़ी हॉरोस्कोप्स पे एनालिसिस करता हूँ, तो वो रिसर्च आपकी जुड़ती जाती है। बहुत सालों से करते आ रहे हैं, रिसर्च जुड़ती जाती है, वो एड ऑन होती जाती है। तो तीस परसेंट बुकिश नॉलेज तब थी जब हम पढ़ते होते थे, उसके बाद सत्तर परसेंट आपका तजुर्बा जुड़ गया। तो ये तजुर्बे का ही पार्ट है, ये जो चीज़ें निकल के आती हैं, ये किसी से बहुत जो प्रभावी लोग हैं जिन्होंने Astrology की है उनसे भी सीखता हूँ मैं, मैं उनसे भी सीखता हूँ।
क्योंकि सीखने की कोई सीमा नहीं है, किसी से भी आप सीख सकते हैं। सो, ये वैदिक एक रेमेडी थी, इंडियन ट्रेडिशनल वैदिक रेमेडी थी जो ग्रंथों में है। सो, मैंने भी किसी से सुनी थी, मैंने इसको किया, रिजल्ट देखा, रिजल्ट अच्छा लगा। पुनीत जी ने आज टॉपिक डिस्कस किया, आज दिमाग में वो चीज़ आ गई, वो याद आ गया कि हाँ ऐसे आप कर कर सकते हैं। तो अब ये कीजिए, इसका बेनिफिट आपको जरूर मिलेगा।
तो अभी बारी है गुड लक रिपोर्ट की, लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि ये जो है ये आज पहली बार हुआ है, मतलब मैंने तो पहली बार देखा है ये कि करियर इनहेंस जो है वो ड्राइंग करने से हो रहा है। कितनी कमाल की बात है और कितनी प्यारी सी बात है ये। और बाकी ये तो मैं घर जाके सबसे पहले काम जो है कल मॉर्निंग में यही करने वाली हूँ। गुड लक रिपोर्ट तजिंदर सिंह हैं, जयपुर से हैं, और कितनी कमाल की बात है कि इनका जो क्वेश्चन है वो आज के टॉपिक से काफ़ी हद तक रिलेट करता है। प्रमोशन नहीं हो रही है।
प्रमोशन नहीं हो रही है, एक उपाय मैं बताता हूँ आपको, इंस्टेंट उपाय है। उपाय कुंडली के हिसाब से क्या बनेगा बता दूंगा, क्योंकि आज तो पुनीत जी ने शॉर्टकट मेरे से उगलवाने की आज मुझे लगता ठानी हुई है। तो प्रमोशन नहीं हो रही है, एक छोटा सा रेमेडी कीजिएगा। एप्पल होता है, एप्पल सेब होता है, उसको खाइएगा। वो खा के जो बीज होते हैं उसके, वो बीज अपने वाइट रुमाल में, साफ सुथरा रुमाल लीजिए, वाइट रुमाल में डाल के अपने पॉकेट में रखिए, रोज लेके जाइए ऑफिस, धीरे धीरे प्रमोशन के चांसेस बनने शुरू हो जाएंगे।
और वैसे तो ये बहुत बड़ी टिप थी, बहुत अच्छी टिप थी, लेकिन फिर भी अगर बोला हुआ है मैंने, मेरी ज़बान की कीमत रखनी पड़ेगी, तो आप बताइए टिप ऑफ द डे क्या है आज की?
जी। आज पुनीत जी ने पूरा आ, सारे राज निकलवा के ही छोड़ने हैं। आज पुनीत जी आप ही कुछ क्वेश्चन पूछ लीजिए, मैं आप जो आप पूछेंगे उसका उपाय बता दूंगा।
हम्म।
जनरल रेमेडी होगी, सभी कर सकते हैं जो।
जी आ, मैं पूछती हूँ, वैसे तो हम पहले भी इस पे बात कर चुके हैं, लेकिन अभी जब मौसम चेंज होता है तब स्किन की बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं, खास करके लेडीज़ को।
जी। जी। करेक्ट। करेक्ट।
तो अच्छी स्किन के लिए क्या करें?
अच्छी स्किन के लिए एक रेमेडी है, इसको दो रेमेडी बताता हूँ, आयुर्वेदिक भी और आप ये जो ज्योतिषी रेमेडी है वो भी आप कर लीजिएगा। आयुर्वेदिक में एलोवेरा स्किन के लिए बहुत अच्छा है, तो एलोवेरा घर पे लेके आइए, घर पे ला के वो प्योर एलोवेरा आप यूज़ कीजिए, स्किन पे आप उसको लगाया कीजिए, एज अ मास्क यूज़ कीजिए, ये आपको आयुर्वेदिक हेल्प करेगा। स्किन की प्रॉब्लम जो आ रही है सभी लोगों को जिसको आ रही है, एक जनरल रेमेडी बताता हूँ उसकी क्या करना आपने। स्किन सीधी सीधी चर्बी जो है सीधी सीधी बुध के साथ जुड़ी है, स्किन जो आपकी शुक्र के साथ जुड़ी हुई है। स्किन के इशू आ रहे हैं, वाइट काउ को, वाइट काउ को फीड कीजिए। क्या फीड करना है? सफ़ेद चीज़ फीड करनी है। क्या फीड करना है? खोया, मावा जिसको बोलते हैं, वो फीड करना है। शुक्रवार को सफ़ेद गाय को लगातार हर शुक्रवार जाके सफ़ेद मिठाई, टाइम सुबह का आप जाके फीड कीजिएगा, रेगुलर कीजिएगा, स्किन इश्यूज कम होने शुरू हो जाएंगे।
टाइम कोई भी? सुबह का
आयुर्वेदिक इलाज भी लीजिए और ये ज्योतिषी इलाज भी कीजिएगा, स्किन में फ़र्क जरूर पड़ेगा।
तो आपको थोड़ा सा धन्यवाद तो मेरा भी करना चाहिए सुनील जी के साथ साथ कि मैंने इतने <laughs> उपाय जो हैं इनसे पूछ लिए हैं आज। बाकी आज का ये एपिसोड काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा और सबसे अच्छी बात यह है कि मुझे पता है कि मेरी तरह आपको भी जल्दी है कि कब आ, हम ये उपाय जो हैं वो जल्दी से जल्दी करें। तो ऑल द बेस्ट इसके लिए, बताइएगा ज़रूर कैसा रहा ये उपाय वाला सफ़र जो है, और बाकी astroopd का सफ़र तो आपके लिए है ही और हमेशा रहेगा। ध्यान रखिए अपना। धन्यवाद।